अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? मैं आपका उर्दू टीचर नईम बरकत। इससे पहले हम ब से लेकर श तक, ब, प, त, ट, श, ये तमाम हरूफ लिखना और पढ़ना सीख चुके हैं। हम, हमारा जो पिछला लेसन था, सबक था, वो स और श के बारे में था। स, श, हमने इसको लिखना सीखा है और मैं, मुझे यकीन है कि आप लोगों ने घर में इसको अच्छे तरीके से लिखना और पढ़ना सीख लिया होगा और दोबारा से इसकी दोहराई भी कर ली होगी, ठीक है। अच्छा, अब देखिए आज जो हमने नए हरूफ सीखने हैं वो कौन से हैं, ये देखने के लिए आप देख, मुझे ये बताइएगा ये किसकी तस्वीर है? सोफ़ा, वेरी गुड। जैसे ए, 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 हम कहते हैं साबुन, सुराही, ठीक है, इस तरह ये क्या है? सोफ़ा। साबुन, सुराही, सोफ़ा, इनके शुरू में एक आवाज़ आती है, गौर से सुनिएगा। सोफ़ा, स, स, वेरी गुड, स, तो इसे कहते हैं स, स्वाद की आवाज़ है स, स सोफ़ा। यहां पर देखिएगा ये सोफ़ा की तस्वीर है और ये क्या, ये क्या हर्फ है? स। देखिए स से संदूक, स से सुराही, स से सोफा, बिल्कुल। तो इसकी आवाज़ क्या है? स। तो इस हर्फ को कहते हैं स। अगला हर्फ देखिएगा, बताइए ये किसकी तस्वीर है? हम्म, ठीक है, बूढ़ा इंसान, ठीक है, जैसे दादा नाना, हम्म, ठीक है। अब इन जो वो लोग जो बूढ़े होते हैं उनको कहते हैं हम ज़ईफ़। क्या कहते हैं हम? ज़ईफ़, वेरी गुड, शाबाश। तो ये किसकी तस्वीर है? ज़ईफ़ की। बूढ़ा इंसान है ना, तो बूढ़े इंसान को ज़ईफ़ कहते हैं, ठीक है। तो ज़ईफ़, जब हम ज़ईफ़ कहते हैं तो हमारे, गौर से सुनिएगा, हम हमारे कानों में जो आवाज़ आती है वो क्या है? ज़ईफ़, ज़ईफ़, ज़, ज़। तो शुरू में एक आवाज़ आएगी, क्या आवाज़ सुनाई दे रही है? ज़। तो ये क्या है? ज़ईफ़, ज़, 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 ज़ईफ़, ज़, ज़ईफ़। और ये क्या है? ज़। वेरी नाइस, शाबाश। अब दोनों आवाज़ों को मुझे एक साथ बताइएगा। शाबाश, स सोफा, और ये क्या है? स, बिल्कुल ठीक है।
ज़ ज़ईफ और ये क्या है? ज। बिल्कुल ठीक है, गुड, शाबाश। अब यहां पर देखिएगा बोर्ड में हमारे पास दो तस्वीर चस्पा हैं। यहां पर देखेंगे पहली तस्वीर है सोफा, दूसरी है ज़ईफ। अब यहां पर देखिएगा सोफे के साथ क्या लिखा है? स, और ज़ईफ के साथ क्या लिखा है? ज। मेरे साथ एक दफा फिर पढ़िए, स ज। वेरी नाइस। फिर पढ़िए स ज। अब मुझे बताइएगा, मैं आपके सामने एक तस्वीर बना रहा हूं और गौर से देखना और पहचानना ये मैंने तस्वीर क्या बनाई है। ठीक है, रेडी? गौर से देखिएगा मैं क्या बनाने लगा हूं। हम्म, ये तो बहुत कॉमन तस्वीर है, बहुत आसान भी है और आपको इस तस्वीर का बहुत अच्छे तरीके से पता भी है और आपको अच्छी भी लगती है। अरे ये तो गुब्बारा बन गया, गुब्बारा, बालून, यस ऑलराइट, गुब्बारे की शक्ल है, वेरी नाइस। तो गुब्बारा आपको अच्छा लगता है ना? अच्छा देखिएगा, गुब्बारे का ताल्लुक स्वाद के साथ कैसे है? बिल्कुल ठीक है, जो इसका सर है उसकी शक्ल गुब्बारे की तरह मिलती है, वेरी नाइस, शाबाश, ठीक है। अगर हम स्वाद अगर हमें बनाना है, लिखना सीखना है तो बहुत आसान, आप पहले छोटा सा गुब्बारा बना लीजिएगा। गुब्बारा बन गया तो सब स्वाद आ जाएगा। कैसे? उसके साथ आप सीन का दायरा जोड़ दें तो स बन जाएगा, स सोफा जो भी हमने सीखा है। देखिए यहां पर आपने बैलून बनाना है, बिल्कुल ठीक है, ये बैलून बन गया और बैलून का आखिरी किनारा जो था उसको थोड़ा सा ऊपर ले जाए, थोड़ा सा छोड़ देना है। और इस किनारे के साथ अगर हम ऐसे एक गोल शक्ल बना दें, जैसे सीन के साथ हमने जब सीन बनाया तो उसके साथ भी ये दायरा था, अगर ये दायरा उतार के हम इस इसके साथ जोड़ दें तो ये क्या बन जाएगा? स बन जाएगा। और ज भी इसी तरह है, सिर्फ नुक्ता लगा देना है, ठीक है। तो इस तरह देखिए ये एक शक्ल शुरू वाली गुब्बारे की तरह है। गुब्बारा कैसे बनाने चले मेरे हाथ से, हाथ से बताइएगा। यूं नीचे से ऊपर की तरफ जाना और ओवल शेप, बैज़वी शक्ल जो गुब्बारे की तरह है वो बनानी है और आखिरी किनारे के साथ हमने दायरा जोड़ देना है। दायरा वो जो सीन शीन के साथ जोड़ा था, ये दायरा ये आपने इसके साथ जोड़ देना है। फिर क्या बन जाएगा? स। वेरी गुड। अगर इसके ऊपर नुक्ता लगा दे तो क्या बन जाएगा? ज। तो आज हमने दो हरूफ सीखे हैं, कौन कौन सा? एक है स, स से सोफा, वेरी गुड। स से सुराही भी होता है, ठीक है, गुड, शाबाश। आगे देखिए ये क्या है? ज़ईफ। और ये क्या है? ज। ज से ज़ईफ, ज से ज़रब का निशान भी होता है, ठीक है।
और यहाँ पर देखेंगे, आप मेरे साथ मिलकर इन दोनों हरूफ को एक साथ अदा कीजिएगा। स, ज, वेरी नाइस। दोबारा कीजिएगा, स, ज। तो कोशिश करना है आवाज़ को छोटा रखना है, बड़ा नहीं करना, और जल्दी ख़त्म करना है। स, ज, फिर देखिएगा स, ज, शाबाश, ओके, ठीक है। इसे आपने घर में अच्छे तरीके से पढ़ना है और जो बाकी पिछले हरूफ हैं उनकी दोहराई करनी है। जैसे ब से लेकर श तक आपने दोहराई करनी है और इन दो आवाज़ों को बार बार आपने पढ़ना है। स सोफा, ज ज़ईफ, स ज। ओके, अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा।